आजादी के 75 वी बरस गांट पर हर घर तिरंगा अभियान भारा सरकार द्वारा चिलाय जा रहा है आजादी के अमरित महुत्सो पर हर घर तिरंगा अभियान के तहत आप सभी को अपने घरों पर 13-15 अगस तक जंडा फहराना है जंडा संहिता में क्या बदलाव किया गया है, जंडा कैसे लगाएं, तिरंगा कहां लगाएं और तिरंगा कहां से प्राप्त करें हर घर तिरंगा अभियान में तिरंगा कहां फहराएं घर की बालकनी पर जसा कि आप चित्र में देख रहे हैं घर के दरवाजे पर, चित्र में आपको दिख रहा है, घर की खिड़कियों पर, तिरंगा घर के उंचे अस्थान पर लगाएं, तिरंगा फहराते समें यह ध्यान रखें, की सबसे उपर के सरिया रंग हो, बीच में सफेद, उसके नीचे हरा, सही क्रम में तिरंगा फहराएं, तिरंगा कहां से प्राप्ट करें, आप अपने छेत्र के पोश्टापिस से मात्र 25 रुपे में तिरंगा प्राप्ट कर सकते हैं, तिरंगा आप आनलाइन भी खरीच सकते हैं, इसके लिए आपको पोश्टापिस की अजिकारिक वेब साइट पर जाकर, www.epostoffice.gov.in पर लागिन करें, राश्टी रहत को खरीदने के लिए अपना पता कितने जंडे लेने हैं, उनकी संख्या और मोबाइल नमबर डालें, और आडर कंफर्म करने के लिए पेमेंट प्रक्रिया को पूरी करें, पेमेंट प्रक्रिया पूरी होने के बाद और आडर कंफर्म होने के बाद इसे रद नहीं किया जा सकता है, डाग घर आपके दिये पते पर डिलेवरी करेगा, और इसके लिए कोई डिलेवरी चार्ज नहीं लेगा यदि आप आनलाइन तिरंगा फ़हराना चाहते हैं तो उसके लिए संस्कृती मंत्राले ने एक अलग वेवस्थादी है इसके लिए आपको https.harkharthiranga.com पर जाकर आनलाइन तिरंगा फ़हरा सकते हैं तिरंगे के साथ सेलफी भी ले सकते हैं यही नई सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं जंडे के लोकेशन के आधार पर पिन भी किया जा सकता है भारत सरकार द्वारा जंडा संहिता में संसुधन किया गया है अब नियमानुसार तिरंगा दिन और रात दोनों समय में फाराया जा सकेगा अब पालिष्टर और मसीन से बने चाश्टी धज का भी उपयोग किया जा सकता है ज्या तब है कि पहले तिरंगों को केवल सुरियोद से सुरियास तक फाराने की अनमती थी अब भारती ज्ञंडा संहिता 2002 के भाग दो के पैरा 2.2 के खंड 11 को अब इस तरह से पढ़ा जाएगा जहां ज्ञंडा फुले में प्रशित किया जाता है या किसी नागरी के घर पर प्रशित किया जाता है इसे दिन रात फाराया जा सकता है पहले केवल सुर्योद से सुर्यास तक फाराने की अनमती थी हम सब हर घर तिरंगा अव्यान का हिस्टा बने और अपने घर पर तिरंगा फाराये